अस्सलाम वालेकुम, welcome to shinaya news. उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में एक बार फिर से आपकी खिदमत में italy, स्पेन और यूके की अहम तरीन खबरें लेकर हाजिर हुए हैं। italy तारकीन वतन से मुतलिक अहम न्यूज़ और italy असाइलम सीकर्स के लिए बड़ी खबर और इसी तरह और italy की अहम तरीन खबरें भी मौजूद हैं, जिनका खुलासा मैं आगे वीडियो में चलकर करूँगी। के अलावा स्पेन इमिग्रेंट जो कि बग़ैर पेपर्स के हैं, उनके लिए स्पेन के एक अहम अदारे ने बड़ा कदम उठा लिया, जो कि स्पेन के इमिग्रेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है। इसके अलावा इंग्लैंड के फैमिली वीज़ा से मुतल्लिक ख़बरें और इमिग्रेशन की ताज़ा तरीन न्यूज़ आप लोगों के साथ शेयर की जाएगी। हमेशा की तरह वीडियो को मुकम्मल देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और आगे अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें कि वो भी इन खबरों से आगाह हो सकें। तो चलिए शुरू करते हैं आज की खबरों का सिलसिला। सबसे पहले बात कर लेते हैं italy में कोरोना केसेस के हवाले से। italy में आज कोरोना के 34,283 नए केसेस सामने आए, जबकि 753 अमौत हुई। अल्लाह पाक हम सब पर रहम फरमाए और इस ख़तरनाक वबा से हम सबको महफूज रखे। italy की दूसरी अहम तरीन खबर पर नज़र डालते हैं, जो कि italy में असाइलम सीकर्स के हवाले से बुरी खबर है। वो बुरी खबर क्या है, आए हम इसको जान लेते हैं। असल में पूरे यूरोप में ही अब असाइलम सीकर्स के लिए ख़तरा मंडरा रहा है। इसमें italy के असाइलम सीकर्स के ज़्यादा ख़तरा है, क्योंकि italy तारकीन वतन का गढ़ है, जहां पर पूरी दुनिया से यानी अफ्रीका, एशिया और दूसरे ममालिक से आते हैं लोग और इनका पहला टारगेट italy होता है और जब italy में आते हैं तो वो असाइलम को अप्लाई करते हैं। अब italy समेत पूरे यूरोप के असाइलम सीकर्स के लिए क्या बड़ी खबर है? वो बुरी खबर ये है कि डबलिन मुआहिदा ख़त्म होना था, अब आर्जी तौर पर इसको रोक दिया गया है। फ्रांस और ऑस्ट्रेलिया ये दो ममालिक ने असाइलम सीकर्स के हवाले से पूरे यूरोप में मसला बनाया है और वाज़ेह रहे कि फ्रांस ने अपने बॉर्डर्स पर अपनी सिक्योरिटी को भी बढ़ा दिया है और हाई अलर्ट कर दिया है। अगर हालात ऐसे रहे तो आने वाले दिनों में असाइलम सीकर्स के लिए और भी मुश्किलात हो सकती है। इस हवाले से मज़ीद कोई अपडेट हुई तो मैं अलहदा से आपके लिए एक वीडियो बना दूँगी। बात करते हैं italy में मौजूद इस वक्त जो तारकीन वतन है। italy रोम से खबर एजेंसी के तहत गुज़श्ता बरस 33.2 बिलियन यूरो अपने आबाई वतन भिजवाए हैं। italy, फ्रांस और यूरोपीय यूनियन में रिहाइश पजीर तारकीन वतन ने ये रकम अपने वतन भेजी है, जो कि रजिस्टर्ड अदारे के ज़रिए अरसाल किए गए हैं। वाज़ेह रहे कि जिन ममालिक से सबसे ज़्यादा रकम बैरून यूरोप रवाना की गई है, इनमें से italy तीसरे नंबर पर है। बढ़ते हैं italy की अगली खबर की जानिब। italy और पाकिस्तान के ताल्लुकात के हवाले से बड़ी खबर। गैर मुल्की खबर रसां अदारे के मुताबिक पाकिस्तान ने 2019 और 2020 में italy के साथ 210 मिलियन डॉलर का तिजारती सरप्लस हासिल कर लिया है। एक रिपोर्ट के मुताबिक कोरोना वायरस और लॉकडाउन के बावजूद पाकिस्तान ने इटली के साथ तिजारती सरप्लस हासिल किया है। एक साल में पाकिस्तान की दरामदात 731 मिलियन डॉलर जबकि बरामदात 521 मिलियन डॉलर है। याद रहे पाकिस्तान इटली को चमड़ा और चावल बरामद करता है। शामिल करते हैं इटली की एक और खबर। इटली ने दुनिया से मदद मांग ली। बड़ी खबर। गैर मुल्की खबर रसां अदारे के मुताबिक इतालवी हुकूमत ने कोरोना वायरस पर काबू पाने के लिए गैर मुल्की डॉक्टरों से मदद मांग ली। इतालवी हुकूमत ने दुनिया से पाँच हज़ार डॉक्टरों को इटली भेजने की अपील की है। वज़ारत सेहत ने कहा है कि इटली के पास वेंटिलेटर की कमी नहीं बल्कि मेडिकल स्टाफ कम पड़ गया है। इतालवी हुकूमत ने ट्रेनिंग कर रहे डॉक्टरों को भी कोरोना वायरस से लड़ने के लिए मैदान में उतार दिया है। इतालवी हुकूमत ने मज़ीद गैर मुल्की डॉक्टरों की ज़रूरत का इजहार किया है। अब बात करते हैं स्पेन के इमिग्रेंट्स के मुतल्लिक कौन से अहम अदारे ने इमिग्रेंट्स को लीगल करने का स्पेनिश हुकूमत से कहा है। स्पेन में मौजूद कारीतासा एक अदारा है जो कि फलाई काम करता है और ये अदारा सरकारी अदारा है। मैं आपको वाज़ेह करती चलूँ कि कारीतास जो अदारा है ये तमाम जो कैथलिक चर्च है उनके अंडर काम करता है और इनका जो लिंक है वो इटली के वेटिकन सिटी के साथ होता है। इस अदारे की जानिब से यूनाइटेड गवर्नमेंट को ख़बरदार किया गया है कि हमारे इदारे की जानिब से सिर्फ मैड्रिड में एक लाख बीस हज़ार लोग दर्ज किए गए हैं जिनके पास डॉक्यूमेंट नहीं है और इस इदारे की जानिब से सख्ती के साथ कहा गया है कि इन तमाम लोगों को पेपर्स दिए जाएँ, को लीगल किया जाए। ये स्पेन में इमिग्रेंट्स के लिए गुड न्यूज़ है अगर ऐसा हो जाता है तो। अब हम यूके की खबरों की जानिब बढ़ते हैं। पहले यूके फैमिली वीज़ा की बात करते हैं। अगर यूके फैमिली वीज़ा की बात करें तो आपको वाज़ेह करती चलूँ कि फ़िलहाल यूके ने फैमिली वीज़े का सिस्टम बहुत आहिस्ता कर दिया है। आप कह सकते हैं कि यूके ने इस फैमिली वीज़ा सिस्टम को रोक दिया है। वाज़ेह रहे कि इसकी दो बड़ी अहम वजूहात में एक जो पूरी दुनिया में कोरोना वबा फैली हुई है और दूसरा बारिश की वजह से भी स्लो हुआ है। इसके अलावा यूके की इमिग्रेशन की बात करें तो यूके ने अपनी इमिग्रेशन का प्रोसेस भी इस वक्त काफ़ी स्लो कर दिया है। इसकी वजह यह है कि यूके के यूरोपीय यूनियन से अलहदगी इख्तियार कर रहा है और जनवरी 2021 से अपना नया इमिग्रेशन कानून लाएगा, जिसकी वजह से यूके की इमिग्रेशन भी काफ़ी आहिस्ता से काम कर रही है। ये थी चंद अहम खबरें इटली, यूके और स्पेन से। उम्मीद करती हूँ कि आप सबको पसंद आई होंगी। मिलती हूँ फिर मैं आप सबसे लेटेस्ट अपडेट में। तब तक आप सब अपना बहुत ख्याल रखिएगा। थैंक यू. खुदा हाफिज़।